Morning, good afternoon, good evening, जब भी आप इस वीडियो को देख रहे हैं। मेरा नाम है सचिन यादव और मैं आपका मैथ्स टीचर। आज आप लोग ले लेकर आया हूँ CLASS-6 की एनसीईआरटी की बुक का ये चैप्टर फोर्टीन, जो कि है PRACTICAL GEOMETRY एक्सरसाइज 14.1 से 14.4 तक आज हम करने वाले हैं, क्योंकि इस सभी एक्सरसाइज में बहुत कम कम लाइक दो एक दो एक क्वेश्चन गिवन है स्टूडेंट्स। बस एक्सरसाइज, अ, दिखने में लंबी लग रही है, बट इतना लंबा है नहीं ये चैप्टर। छः एक्सरसाइज हैं टोटल, जिसमें से चार एक्सरसाइज हम आज ही खत्म कर लेंगे। बेसिक कॉन्सेप्ट है। देखिए ये चैप्टर बोर्ड पे कराने लायक तो नहीं, क्योंकि बोर्ड पे मेरे लिए करने के लिए कंपास नहीं है, लेकिन मैं आपको एक आइडिया दूंगा ड्रॉ करके, उससे आपको चीज़ें समझ में आ जाएंगी। बट बिफोर दैट आपको बेसिक कॉन्सेप्ट समझना पड़ेगा कि what is the difference between line and line segment, angle कैसे बनता है, लाइन सेगमेंट को कैसे कट करते हैं, अम, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर कैसे बनाते हैं, इस तरह की चीज़ें आपको समझनी पड़ेंगी। तो उन सब चीज़ों को समझाऊंगा मैं पहले, और देन फिर हम 14.1 से 14.4 तक के एक्सरसाइज को फिनिश करेंगे और सेकंड वीडियो में ये चैप्टर हम खत्म कर देंगे। ठीक है, तो let's start with this. First of all आपको समझने की जरूरत है कि what is the difference between line and line segment. तो देखिए जी, लाइन क्या होता है, ठीक है, लाइन का मतलब होता है एक इस तरीके से लाइन जिसके दोनों तरफ एरो होता है। ये शो करती है एरो कि लाइन दोनों ही दिशा में दोनों ही तरफ बराबर बढ़ रही है। ठीक है, मतलब दोनों साइड्स में ये इंक्रीज हो गई, इधर भी जाएगी और इधर भी जाएगी, इसका कोई एंड नहीं है, एंडलेस होती है। लाइन जो होती है वो बेसिकली एंडलेस होती है। लेकिन अगर हम लाइन सेगमेंट की बात करते हैं, ठीक है, लाइन सेगमेंट की बात करते हैं अगर हम, तो उसमें दोनों में ही एक पॉइंट होता है और उसके बाद फिर वो इस तरीके से इशारा किया होता है। तो ये जो पॉइंट है ए और बी, ये इस लाइन सेगमेंट के एंड पॉइंट है, यानी यहाँ से यहाँ तक लाइन सेगमेंट है ये पूरा। ठीक है, और जिनका एंड पॉइंट होता है, ये एंडलेस नहीं होता। ठीक है, तो एक चीज़ क्लियर होगी कि लाइन जो होती है वो एंडलेस होती है, जबकि लाइन सेगमेंट जो होती है वो उसकी एंडिंग पॉसिबल होती है, यानी एंडिंग होती है उसकी। ठीक है, ये दो बातें तो आपको क्लियर हो गई होंगी। फिर अगर हम बात करते हैं एंगल, एंगल कब बनता है? एंगल बनता है टू रेज के फॉर्मेशन से, टू रेज के फॉर्मेशन से एंगल बनता है। ठीक है, किस तरीके से वो आपको समझने की ज़रूरत है। देखिए मान लीजिए एक आपका लाइन इस तरीके से है, या लाइन समझ लीजिए लाइन सेगमेंट जो भी, और ये एक रे है एक तरीके से। ठीक है, यहाँ पे इसका स्टार्टिंग पॉइंट है। तो अगर हम कोई एक रे और ऊपर की तरफ निकालें या ऊपर से कोई नीचे की तरफ रे है, तो ये जो दो रे है, ये रे मान लो यहाँ से ओ, ये ओ ए रे थी, ये पॉइंट ओ था, ये ओ ए रे हो गई और ये ओ बी रो, रे, रे हो गई। तो ये जो इसके बीच में जो गैप है, इससे इसका एंगल बना, जो कि एंगल ए ओ बी बना। एंगल कौन सा बना? एंगल को ऐसे शो करते हैं, ये एंगल का साइन है, एंगल ए ओ बी, ये एंगल बनेगा। ठीक है, इसी तरीके से अगर हम फोर्थ पॉइंट बोले तो आप अगर किसी भी एंगल को बनाना चाहते हैं, ठीक है, तो आपको एंगल बनाने के लिए आप कंपास का यूज़ कर सकते हैं। तो कंपास आपको पता है ना, वो जो लाइक गोल सा होता है, नुकीला सा, उसको कंपास बोलते हैं। तो इस तरीके से आप ऐसे लाइन ड्रॉ कीजिए। मान लीजिए इस पर मेरे को 60 डिग्री का एंगल बनाना है, तो कोई भी लेंथ ले लीजिए, इस तरीके से आप कट कर देंगे। ठीक है, और फिर उतनी ही लेंथ लेके आप इस पर्टिकुलर पॉइंट पे यहाँ पर इस जगह पे आप रख के और यहाँ से कट मारेंगे, ये तो, तो ये जो एंगल बनेगा ये 60 डिग्री का एंगल बनेगा। ठीक है, अब अगर इस एंगल को आपको हाफ करना है यानी बाइसेक्ट करना है, बीचों बीच से काटना है, तो आप समझेंगे कि यहाँ इस जगह पे पॉइंट रख के एक कट यहाँ मारेंगे और यहाँ इस जगह पे पॉइंट रख के एक कट यहाँ मारेंगे और फिर इसको मिला देंगे, तो ये जो दोनों एंगल है ये दोनों एंगल डिवाइड हो जाएंगे थर्टी थर्टी में। तो इस तरीके से किसी भी एंगल को बाइसेक्ट करते हैं। आगे और भी चीज़ें आती रहेंगी तो मैं आपको बताऊंगा साथ साथ, लाइक हमें कोई सर्कल बनाना हो, ठीक है, तो सर्कल बनाना भी आप सीखिए। यहाँ पे फिफ्थ पॉइंट मैं आपको बता रहा हूँ। आपको लाइक बोलता है ढाई सेंटीमीटर, टू पॉइंट फाइव सेंटीमीटर का आपको एक सर्कल ड्रॉ करना है जिसमें रेडियस टू पॉइंट फाइव हो। तो आपको करना क्या है, टू पॉइंट फाइव की लेंथ लेनी कंपास पे, ठीक है। देखिए मैं बना रहा हूँ, लाइक ये टू पॉइंट फाइव का गैप है, ठीक है, ऐसे टू पॉइंट फाइव का गैप ले लीजिएगा आप। मान लीजिए ये जो मेरी लेंथ होगी जो मैं ड्रॉ करूँगा इस तरीके से टू पॉइंट फाइव का गैप होगा, तो यहाँ बीच में इस जगह पे रखना और ऐसे कंपास को, मतलब उस कंपास को पूरा घुमा देना है। तो यहाँ पर आपको रखना है, इस जगह पे पॉइंट रखना है आपका, वो रूलर का वो जो होता है ना कंपास का नुकीला पोर्शन होता है वो आपको यहाँ टिकाना है इस पॉइंट पे, इस जगह पे जहाँ पे ये पॉइंट है, और यहाँ से लेके एक इस तरीके से ऐसे आप ड्रॉ कर देंगे तो सर्कल बन जाएगा। इसके बीच का ये जो गैप होता है, देखिए मैं एग्जैक्टली तो ड्रॉ नहीं कर सकता क्योंकि मेरे पास कंपास है नहीं, ठीक है, लेकिन आपको इस एग्जैक्टली कुछ इस तरीके से ड्रॉ करना है। तो ये जो दूरी होगी इसके बीच की, इसको बोलते हैं रेडियस, और इसको आर से डिनोट करते हैं, R is equal to radius. Radius की लेंथ पूरे सर्कल के लिए इक्वल रहती है, ठीक है, और इसकी लेंथ कितनी होगी, जितना आपने मापा था टू पॉइंट सेवन फाइव सेंटीमीटर, ठीक है, ढाई सेंटीमीटर कह सकते हैं। इस सर्कल के पॉइंट को ये जहाँ से सारी जगह इक्वल होता है, इस पॉइंट को आप सेंटर कह सकते हैं और इसको ओ से डिनोट कर लीजिएगा। तो ओ पॉइंट की, ओ पॉइंट से जो पॉइंट आर है, यहाँ तक कि आर या कुछ भी बोल लीजिए, ए पॉइंट बोल लीजिए, इसकी जो दूरी होगी, ओ ए की दूरी होगी वो कितनी होगी, ओ ए इज इक्वल टू होगा टू पॉइंट फाइव सेंटीमीटर। इस तरीके से आप कोई भी सर्कल ड्रॉ कर सकते हैं। तो अब चलते हैं पहले एक्सरसाइज पे। ये बेसिक कॉन्सेप्ट मैंने आपको स्टूडेंट्स बताए थे, ठीक है, इसको आप नोट डाउन कर लीजिएगा और इसके बाद एक्सरसाइज 14.1 के क्वेश्चंस ले लेते हैं। धीरे धीरे सभी क्वेश्चन हम एक एक करके सॉल्व कर लेंगे। मैं इसको रब कर रहा हूँ, प्लीज़ नोट डाउन कर लीजिएगा वीडियो को पॉज करके। अब आप खोलेंगे एक्सरसाइज 14.1 जो कि पहली एक्सरसाइज हमारी इस वीडियो की, और 14.1 से करते हुए हम सीधे 14.4 तक जाएंगे। मैंने आपको पहले ही बोला था कि ये चैप्टर जो है वो काफ़ी ईजी है और साथ में जो एक्सरसाइज है बहुत छोटी हैं, तो दो तीन एक्सरसाइज एक साथ कर लेना बेटर रहेगा। सिलेबस हमारा ऑलरेडी काफ़ी लाइक आप समझ रहे हैं छोटा चल रहा है, पीछे चल रहा है, तो I hope कि आपको ये चीज़ें करने से ज़्यादा बेटर तरीके से समझ में आएगा, ठीक है। तो चलते हैं, सबसे पहला है 14.1, उसमें आपका जो ये पहला क्वेश्चन है, draw a circle of radius 3.2 centimetre. तो आपको करना कुछ नहीं है, एक पॉइंट ले लेना है। पहला क्वेश्चन है ये वेरी फर्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन आपका फर्स्ट है, एक्सरसाइज है आपकी 14.1, ठीक है। तो 14.1 में ये है, इस तरीके से पहला क्वेश्चन ड्रॉ करना है, draw a circle of radius 3.2 सेंटीमीटर, ठीक है। तो 3.2 सेंटीमीटर का मतलब यहाँ पे पॉइंट लगा लीजिएगा। आपने 3.2 की एक लेंथ लेनी है, ठीक है। एक आप ऐसे रूलर खींच लीजिएगा, उस पर आप 3.2 की लेंथ ले लीजिएगा, लाइक ये 3.2 सेंटीमीटर है, तो यहाँ से रख के 3.2 का एक कट मारिएगा और इसको नाप लीजिएगा इस तरीके से, ठीक है। नापने के बाद आपने क्या करना है, या तो आप फुट्टे से नाप लेना, ठीक है, जिसको स्केल बोलते हैं, या फिर आप 3.2 की लेंथ इस तरीके से लेके इससे नाप के, जो आपने लाइन खींची उस लाइन में 3.2 का कट लेके स्केल से आप कट करके और फिर उसको नाप के और फिर आप एक पॉइंट ले लीजिएगा, और पॉइंट लेने के बाद आपको इस तरीके से ऐसे एक पॉइंट ऐसा सर्कल का लेना है, ठीक है। और यहाँ पर आपका जो सर्कल होगा, मतलब सेंटर होगा, वो यहाँ पे आप बना देंगे, इसका कोई नाम दे देंगे पॉइंट, और ऐसे दिखा देंगे कि ये जो लेंथ है ये 3.2 सेंटीमीटर है। इसको ए पॉइंट मान लेना, ये सर्कल ओ पॉइंट हो जाएगा, ठीक है। जो सेंटर है वो आपका ओ पॉइंट से शो कर देंगे। तो बस आपका बन गया। जो ओ ए लेंथ होगी, ओ ए की जो लेंथ होगी वो कितनी होगी, 3.2 सेंटीमीटर बन गया सर्कल। इस तरीके से आप फर्स्ट क्वेश्चन में ड्रॉ कर सकते हैं सर्कल। आपको करना कुछ नहीं, इस पर्टिकुलर पॉइंट पर रखना है और इस तरीके से ऐसे घुमा देना है पूरा गोल में, गोलाई में, ठीक है। तो आपका बन जाएगा। सेकंड भी वही है, with the same circle with the same centre O, draw circle radius 4 centimetre and 2.5। तो इसमें कुछ नहीं करना सेकंड वाले में, आपको एक पॉइंट लेना है, फिर इसी तरीके से आपको सर्कल बनाना है, ठीक है। ऐसा सर्कल बनाना है, लेकिन एक की जो रेडियस होगी वो होगी 2.5 और एक की जो रेडियस होगी वो कितनी होगी, 4। तो ये यहाँ से यहाँ तक की जो लेंथ होगी ये कितनी होगी पूरी, जो यहाँ से यहाँ तक की लेंथ होगी ये लेंथ होगी 4 सेंटीमीटर, ठीक है। I hope आपको समझ में आ रहा होगा। तो इसी तरीके से इसको भी फिर से आप ओ पॉइंट मान लीजिएगा, इस पॉइंट से आप सर्कल को ड्रॉ कर सकते हैं, ठीक है ना। यहाँ पे इसको आप हाईलाइट कर दो इस तरीके से, तो आपका पहले दोनों पॉइंट हो जाएंगे, ठीक है। इसी तरीके से आप बाकी सभी क्वेश्चन ट्राई कर लेंगे पहली एक्सरसाइज से। अगर किसी क्वेश्चन में डाउट आता है तो आप मेरे को लाइव सेशन में पूछ लेंगे। इसके बाद हम बात करते हैं एक्सरसाइज 14.2 की, वाला draw a line segment of length 7.3 centimetre using ruler. अब 7.3 सेंटीमीटर की लेंथ हमें डालनी है एक्सरसाइज 14.2, ठीक है। 14.2 हम एक्सरसाइज कर रहे हैं, इसको देखिए आप। 14.2 के लिए अगर आप देखते हैं एक्सरसाइज 14.2 मैं आपको यहाँ दिखा रहा हूँ, मैं अभी रब नहीं कर रहा हूँ 14.1 को। तो आपको करना क्या है, 7.2 सेंटीमीटर की लेंथ लेनी है या 3.2 जो भी लेंथ दे, दे रखा है, 7.3 दे रखा है यूरो। आप एक तरीके से एक लाइन ड्रॉ करेंगे, ठीक है। उसके बाद आप यहाँ पे एक पॉइंट रख लीजिएगा, इस पॉइंट को आप ए मान लीजिए, और एक स्केल से 7.3 की लेंथ यहाँ से यहाँ तक जो लेंथ है आप इसको बी पॉइंट मान लीजिए, ये पूरी लेंथ 7.3 सेंटीमीटर की आप कट मार लेंगे यहाँ से। और मारने के बाद ये जो लाइन सेगमेंट होगी ए से लेके बी, इसकी लेंथ हो जाएगी 7.3 सेंटीमीटर, लिख देंगे इस तरीके से, ठीक है। ये पहला क्वेश्चन था, वेरी फर्स्ट क्वेश्चन।
ठीक है, 14.2 का, ठीक है, यहाँ से अलग है, 14.2 अलग है। इसके बाद बात करते हैं कंस्ट्रक्ट करने के बोल रहा है एक लाइन सेगमेंट, ये जो साइन दे रखा है, थर्ड क्वेश्चन देखिए आप, ये जो ए बी के ऊपर ऐसे बार ऐसे दे रखा है, इसका मतलब लाइन सेगमेंट ही होता है। लेंथ 3.9 की कंस्ट्रक्ट करना है P Q such that the length of P Q is twice that of A B, verify by measurement. तो लेंथ जो पी क्यू की होगी वो ए बी की लेंथ की डबल होगी। तो ए बी अगर हमारा 3.9 है स्टूडेंट्स, आपको बनाना तो आ ही गया, तो जाहिर सी बात है जो पी क्यू की लेंथ होगी, ठीक है, जो हमारा पी क्यू की लेंथ होगी वो कितना होगा, उसका डबल, यानी सीधे सीधे इसको 2 से मल्टीप्लाई कर दो 3.9 को, यह आ जाएगा 7.8 सेंटीमीटर। तो करना कुछ नहीं है, 7.8 की लेंथ ड्रॉ करनी है, ठीक इसी तरीके से ये भी आप कर लेंगे। एक्सरसाइज 14.2 भी हमारा फिनिश होता है। फिर हम चलते हैं एक्सरसाइज 14.3 की तरफ, ठीक है। एक्सरसाइज 14.3 में बोला draw a line segment P Q without measuring P Q, construct a copy of P Q. अब पी क्यू की लेंथ लिए बिना ही, मेजर किए बिना ही आपको क्या करना है, ड्रॉ करना है पी क्यू के बराबर की एक लाइन सेगमेंट। तो देखिए वो कैसे करेंगे, ठीक है। मैं इसको रब कर रहा हूँ 14.1 और 2 के क्वेश्चंस को। अब 14.3 की तरफ चलेंगे हम। इसके बाद हम बात करते हैं एक्सरसाइज 14.3 की, ठीक है। 14.3 बोल रहा है आपका draw a line segment P Q. P Q एक लेंथ ड्रॉ कीजिए आप, पी और क्यू, ठीक है। और जितनी भी पी क्यू की लेंथ है उसका सीधे आपको कॉपी बनाना है। तो कॉपी बनाने के लिए आपको रूलर से इसको नापना है, लाइक इसकी लेंथ आपको आर मिलती है यहाँ से यहाँ तक, ठीक है। तो सेम are की लंबाई आप नाप लीजिएगा कंपास से, ठीक है। नापने के बाद आपको क्या करना है, एक लाइन ड्रॉ करनी है इस तरीके से, ठीक है। और लाइन में क्या करना है, यहाँ पर एक पॉइंट ले लीजिएगा कट करके ए अपनी तरफ से, और फिर ये वाली जो लेंथ है उतनी नाप के यहाँ से ए पॉइंट से यहाँ पे कट मार दीजिएगा, लाइक इस तरीके से बी। तो ये जो लेंथ होगी ये पी क्यू के बराबर होगी, ये बात ध्यान रखिएगा। जो लेंथ ऑफ ए बी होगी लाइन सेगमेंट की वो इक्वल टू होगी पी क्यू के लेंथ के बराबर। तो करना कुछ नहीं है, बस इसके बराबर आपको नाप लेना है, ठीक है। ये जो आपकी लेंथ है इसके बराबर आर के बराबर नाप के यहाँ पर एक कट मार देना है ए बी के ऊपर, ठीक है। मारने के बाद ये जो पूरी लेंथ होगी ए बी की वो इक्वल टू होगी पी क्यू के। इस तरीके से आपका 14.3 का पहला क्वेश्चन भी हो जाएगा। सेकंड आप ट्राई करेंगे। अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्थ, सॉरी मतलब एक्सरसाइज 14.4 पे।
बाकी क्वेश्चन आप ट्राई कर लीजिएगा। 14.4 आप देखेंगे यहाँ पर स्क्रीन पर। ड्रॉ करने के लिए बोला एक line segment A B, mark any point M on it, through M draw the perpendicular of A B, use ruler and compass. ठीक है, रूलर और कंपास का यूज़ करने के लिए बोल रहा है, कोई इशू नहीं है, देखेंगे। यहाँ पर एक एक्सरसाइज और आपके लिए 14.4, तो इसके क्वेश्चन भी देख सकते हैं आप। 14.4 के लिए बोल रहा है कि एक लाइन सेगमेंट ए बी ड्रॉ करनी है। ठीक है, तो ए बी ड्रॉ करने के लिए आपको करना क्या पड़ेगा, पहले एक लाइन ड्रॉ कीजिए इस तरीके से, कर दिया आपने। करने के बाद आप एक कट मारिए, यहाँ पे ए हो गया, ए बी की लेंथ जितना आपको बोला है ड्रॉ करने के लिए वो लेंथ आप ड्रॉ कर देंगे ए बी। ठीक है, कुछ भी लेंथ नहीं बोला, आप अपनी मर्जी से कुछ भी कर दीजिए। ठीक है, ये हो गया ए बी लाइन सेगमेंट। अब ए बी लाइन सेगमेंट में बोल रहा है कि परपेंडिकुलर ड्रॉ करना है ए बी के ऊपर रूलर और कंपास की मदद से, तो आप हाफ से ज़्यादा ले लीजिए, स्टेप क्या है, आधे से ज़्यादा ले लीजिए। तो आधे से ज़्यादा लेने के बाद यहाँ रख के बी पे रख के इस पॉइंट पर रख के यहाँ एक कट मारना है और यहाँ रख के एक कट यहाँ मारना है। ठीक है, एक कट यहाँ पे इस तरीके से मारना है। फिर सेम चीज़ आपको एक नीचे बी पे रख के एक यहाँ पे, मतलब ए पे रख के इधर और बी पे रख के फिर इधर, तो ऊपर नीचे दो जगह करने के बाद आप इसको मिला देंगे। मिलाने के बाद ये 90 का एंगल ऑटोमेटिकली बनेगा। तो ये जो एंगल बनेगा ये 90 डिग्री का, तो ये परपेंडिकुलर ऑटोमेटिकली हो जाएगा। इवन दिस बाइसेक्टर भी होगा, यानी ए बी को हाफ हाफ पार्ट में डिवाइड भी कर रहा होगा। तो इस तरीके से कोई भी परपेंडिकुलर बाइसेक्टर आप ड्रॉ कर सकते हैं। इस तरीके से आपकी पूरी चार एक्सरसाइजेस फिनिश हुई हैं, फ्रॉम एक्सरसाइज 14.1 तो एक्सरसाइज 14.4, 14.1, 2, 3 एंड 4, ये चारों मैंने कराया। ये 14.4 का क्वेश्चन था और ये 14.4 का पहला ही क्वेश्चन था। तो आई होप आपको समझ में आएगा। करना कुछ नहीं है, लाइन सेगमेंट ए बी ड्रॉ किया, फिर हाफ से ज़्यादा की लेंथ लेके एक कट यहाँ मारा, बी के ऊपर से रख के, और एक कट ए के ऊपर से रख के यहाँ पे। सिमिलरली नीचे भी ए, ए के ऊपर से रख के कट और बी के ऊपर से रख के, और इस पूरे को हमने मिला दिया। तो ये जो एंगल बनेगा 90 डिग्री का बनेगा और हाफ हाफ पार्ट में डिवाइड भी करेगा। इस तरीके से हमारा ये क्वेश्चन पूरा होता है कि ए बी के ऊपर हमने परपेंडिकुलर और इवन दिस परपेंडिकुलर नहीं है, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर यानी हाफ हाफ पार्ट में डिवाइड भी करेगा ए बी को। तो आई होप आपको यहाँ तक की एक्सरसाइजेस समझ में आ गए होंगे। 14.1 से 14.4 तक हमने इस वीडियो में खत्म कर लिया है। बाकी की जो दो एक्सरसाइज नेक्स्ट वीडियो में करते हैं। तो till then take care, have a good day. सभी क्वेश्चन ट्राई कीजिएगा इंक्लूडिंग एग्जाम्पल। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।